स्वागत है आपका India ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh, और आज तीन मुद्दों की हम चर्चा करने जा रहे हैं। Delhi Police महिला पहलवानों पर तो दबिश डाल सकता है, मगर बृजभूषण के सामने क्यों कांप जाते हैं? मुद्दा नंबर दो, प्रधानमंत्री Narendra Modi चुनावी मर्यादाएं पार कर रहे हैं, लगातार खुलेआम धर्म का इस्तेमाल किया जा रहा है, और दूसरी तरफ प्रियंका गांधी मुद्दों पर हमला बोल रही हैं। मुद्दा नंबर तीन, Sharad Pawar के दिमाग में क्या चल रहा है? एनसीपी के प्रमुख के तौर पर इस्तीफा तो दे दिया, क्या 2024 की राह मुश्किल कर दी है शाह और मोदी के लिए? शुरुआत मैं करना चाहूंगा कल देर रात की घटना जो कितनी शर्मनाक है। दो एफआईआर दर्ज हैं बृजभूषण के खिलाफ, एक सवाल तक नहीं किया। मगर जब खिलाड़ियों को, महिला खिलाड़ियों को एक बिस्तर चाहिए था, क्योंकि बारिश हुई थी, जमीन पर सो नहीं सकते थे, बिस्तर आता है, उसकी इजाजत Delhi Police नहीं देती है। महिला खिलाड़ियों का यह भी आरोप है कि नशे में पुलिस वाले ने बदतमीजी की। खिलाड़ी उनसे मिलने जब राजनेता जाते हैं तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है, यहां तक कि एक पत्रकार साक्षी जोशी को भी हिरासत में ले लिया गया। यह कायरता कहां से लाते हो Delhi Police? क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे भाषा से।
अभिसार, एक बात बिल्कुल साफ है कि मोदी सरकार ने और Amit Shah जी ने ये ऐलान कर दिया है, JantarMantar पे कल उनकी पुलिस ने ऐलान किया कि बाकी की तो छोड़िए, हिंदू बेटियों के सम्मान की उन्हें रत्ती भर परवाह नहीं, उनके अपमान पे वे उतारू हैं। और जिस तरह से Karnataka में वह बजरंग बली की दुहाई दे रहे हैं, यहां मां दुर्गा का अवतार जो बैठी हुई है JantarMantar पे, उनकी तो आप चिंता कर लीजिए मोदी जी। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
जो Bajrang Punia तिरंगे के छांव में देश के लिए मेडल लेके आता है, ये इनके लिए टुकड़े टुकड़े गैंग है। जो Vinesh Phogat देश की आन बान और शान है, ये इनके लिए टुकड़े टुकड़े गैंग है। मगर बृजभूषण शरण इनके लिए देशभक्त है। Bajrang Dal के लिए प्रधानमंत्री Narendra Modi नारे लगवाते हैं, मगर हमारे खिलाड़ियों से मिलने के लिए एक वक्त नहीं है। यह पूरी घटनाक्रम आपको आईना दिखा रहा है प्रधानमंत्री। Urmilesh जी, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, इस घटना के बाद जो दृश्य उभर कर सामने आए हैं उससे देखकर लगता है कि मानो हमारा जो लोकतांत्रिक राज है वो एक माफिया स्टेट की तरह कन्वर्ट होता जा रहा है, उसमें तब्दील होता जा रहा है। गिरोहवाद ऐसा लगता है कि हमारे काम करने के तौर तरीकों पर हावी हो गया है। ये भारतीय डेमोक्रेसी के लिए भयानक भयानक दौर है।
भाषा, मेरे पास शब्द नहीं थे, मैं वो तस्वीरें देख रहा था, उसके अंदर आप बताइए ना, बिस्तर की जरूरत थी खिलाड़ियों को। हम सब जानते हैं कि उत्तरी भारत में तमाम शहरों में इतनी बारिश हुई है, जमीन पर आप सो नहीं सकते हैं, दिल्ली पूरी तरह से गीली थी।
कल दिल्ली पूरी गीली थी।
आप जो है बिस्तर लाने के लिए कह रहे थे इजाजत नहीं है, आपकी हिम्मत नहीं है। पॉक्सो के अंतर्गत एफआईआर दर्ज हुआ है बृजभूषण के खिलाफ, एक सवाल तक नहीं किया, गिरफ्तारी होनी चाहिए थी, और बिस्तर के लिए इतना बवाल।
और देखिए ये जो Vinesh Phogat ने कहा सामने, सबके सामने, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने, उन्होंने कहा कि तुम्हारे, तुम हमारी हत्या कर दो, लेकिन ये बेइज्जती तो ना करो, डिसरिस्पेक्ट तो ना करो।
हम्म
और सबसे बुनियादी चीज, देश की राजधानी दिल्ली में JantarMantar पे महिला पहलवानों के साथ पुरुष पहलवान धक्का मुक्की कर रहे हैं, ये वीडियो है सबके सामने, ये कानून का उल्लंघन है। आप एक महिला के साथ इस तरह का व्यवहार नहीं कर सकते। महिला पुलिस कहाँ है?
हम्म
मुझे लगता है देखिए अब वो लग गया है उनको कि इस पर बहुत बड़े पैमाने पर मोदी सरकार के लिए बुरा नाम आ रहा है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, तो उन्हें लग गया कि अब डराया जाएगा, धमकाया जाएगा, इन लड़कियों को तोड़ दिया जाएगा और रात के अंधेरे में आप कर रहे हैं।
नहीं, मगर क्या ये इतने बेगैरत है, इन्हें शर्म नहीं है कि ऐसा करने से आपकी और बदनामी होगी?
नहीं, उनको लग रहा था कि इन लड़कियों को दबा देंगे। आप देखिए ना वहां पे जिस तरह से जो पुलिस वालों के बयान हैं, जो कैमरे पे बोल रहे हैं, नशे में धुत है पुलिसकर्मी।
हम्म हम्म
मैं ये जानना चाहती हूं कि आज गृह मंत्री Amit Shah जी देश को बताएं कि जो पुलिसकर्मी वहां नशे में धुत थे, जिन्होंने अभद्रता थी की, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई? एक के खिलाफ कार्रवाई नहीं।
और
और Bajrang Punia जब लगातार बोल रहे हैं कैमरे पर कि इस तरह से बाकायदा उस शख्स को दिखा भी रहे हैं और वो नशे में धुत दिखाई दे रहा है, तो ये हाल जब देश की राजधानी का है और हम सब देख रहे हैं कि बृजभूषण शरण सिंह खुलेआम कह रहा है, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, मुस्कुराता हुआ टहलते हुए आ रहा है जैसे पॉस्को नहीं हो गया, मजाक हो गया।
हम्म हम्म मैं मैं उसकी अलग से बात करता हूं, मैं उसकी अलग से बात करता हूं। ये एक किस्म की बेगैरती है, बेशर्मी है। और दूसरी तरफ बृजभूषण शरण है, वो इंडिया टीवी को इंटरव्यू में कहते हैं कि मुझसे एक लड़की मिलने आई थी, मैंने उसकी बात फोन पर कराई और फिर मैंने उसे गले लगा लिया, वो असहज महसूस करने लगी, तो मैंने उससे कहा कि भाई क्या पिता पिता की तरह मैं तुमसे गले नहीं मिल सकता? हर लड़की आपके टच को, आपके आप जिस तरह से छूते हैं, आपकी नीयत को वो समझती है। यह आदमी खुलेआम कैमरे पर अपने गुनाह कबूल रहा है।
अभी सर एक चीज मैं कहना चाहूंगी, वो उनको ये पूछने की जरूरत नहीं, वो वाकई टच नहीं कर सकते।
हाँ बिल्कुल।
ये कानून कहता है कि आप किसी भी महिला को,
और ये आदमी खुलेआम, और ये पहली बार नहीं है, आपको याद है एक और इंटरव्यू में, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म को दिए गए इंटरव्यू में इसने यह भी कहा Urmilesh जी कि मैंने एक व्यक्ति का खून किया है। यह आदमी आपका सांसद, इस पर मोदी खामोश हैं।
बिल्कुल दरअसल मैं यही आपसे कहने वाला था कि ये तो आ, महिला के कॉन्टेक्स्ट में जो उसने बात कही और वो बिल्कुल सही है कि ये कानूनन अपराध है, किसी आप महिला को आप इस तरह से नहीं टच कर सकते। आ, आप आप परिवार के नहीं हैं और परिवार में भी अगर किसी पर उसको शक है या कोई संदेह है या कोई उसका एक असहमति है तो वो भी नहीं कर सकता है, कोई भी नहीं कर सकता है। तो आप एक महिला की मॉडेस्टी का एक जो हनन है, उल्लंघन है, उसको उसको एक तरह से उसको परेशान करना है, आप ऐसा नहीं कर सकते, कानूनन ये अपराध है, पहली बात।
हम्म।
दूसरी बात कि आपने बिल्कुल सही फरमाया, डिजिटल प्लेटफॉर्म पर मैंने भी सुना और उसका आज तक खंडन नहीं देखा कि उन्होंने कहा कि हाँ मैंने हत्या की उसकी, उसको मर्डर किया और आज तक पता नहीं मुझे कि आखिर उस मर्डर का हुआ क्या, उस उस कोर्ट कार्रवाई का क्या हुआ, उस आई मीन लोगों को बगैर किसी अपराध के कोर्ट कचहरी में दौड़ाया जाता है, गिरफ्तार कर दिया जाता है।
हम्म। हम्म। नहीं, ये तो बनाना रिपब्लिक हो गया देश, बनाना रिपब्लिक हो गया, कैमरे पे एक व्यक्ति इस तरह से बातें कर रहा है।
मैं वही देखिए, यही मैं कह रहा था जब पहले मैंने <clears throat> पंच आपने पूछा कि आपका, मैंने कहा ये माफिया स्टेट की तरह हम बदलते जा रहे हैं और दुनिया, आपका कहना है कि लोगों को देश की इज्जत का ख्याल नहीं है।
हाँ।
भाई दुनिया के जितने फासिस्ट रिजीम्स हैं, जितनी तानाशाह जो सत्ताएं हैं, उनको अपने देश की परवाह नहीं रहती है, अपने देश की इज्जत की परवाह नहीं रहती है।
हम्म। हम्म।
वो सिर्फ और सिर्फ लोगों पर काबिज होना चाहते हैं, अकूत संपदा के मालिक बनना चाहते हैं।
बिल्कुल।
और ये महज संजोग नहीं है कि जिस व्यक्ति का आप नाम ले रहे हैं वो उत्तर प्रदेश के पाँच छः जिलों का ही नहीं, आठ सात सात आठ जिलों का बेताज बादशाह है, अकूत संपदा का मालिक है। लेकिन क्या मजाल की सरकार, सरकारी एजेंसियां उसके बारे में कोई पड़ताल करा सकें। और लड़कियों ने, पहलवानों ने बाकायदा एक्यूज किया है नाम लेकर उनको, लेकिन उनकी कोई उनसे पूछताछ नहीं, उनकी गिरफ्तारी नहीं।
हम्म। और आप जानते हैं सबसे शॉकिंग क्या है कि अनुराग ठाकुर जो हैं, आरोप लगाया गया है Vinesh Phogat ने कि भाई उस समिति की बनाने का मकसद ही यही था कि ये तमाम आरोप जो हैं वो दफन हो जाएं। यानी कि सरकार समिति बनाती है और उस समिति का मकसद होता है कि उनके आरोपों को दफन कर दिया जाए। और यही नहीं, निगरानी कमेटी के सामने जिन फिजियोथेरेपिस्ट ने वो तमाम तथ्य सामने रखे थे कि किस तरह से नाबालिग खिलाड़ियों को रात को बुलाया जाता था, उनके बयान को ही नहीं दर्ज किया गया। What what a banana republic state of affairs this is.
और देखिए सबसे मजेदार बात है कि Karnataka में जहां चुनाव चल रहा है, मैं कॉन्ट्रास्ट दे रही हूं, वहां पर आप हिजाब और हलाल का मुद्दा उठा रहे थे, वहां आप मुसलमान औरतों को निशाना बना रहे थे। यहां पर मोदी जी जो आपके सीधे सीधे सवाल उठा रही हैं ये तमाम लड़कियां, मुझे शर्म है इस बात को कहने पे कि हमें आपकी वजह से मेंशन करना पड़ रहा है कि वे एक हिंदू लड़कियां, वे हिंदू लड़कियां नहीं, वे भारतीय नागरिक हैं, वे भारतीय महिलाएं हैं, ओलंपियंस मेडल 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 जीतने वाली हैं।
भारतीय ओलंपियंस, भारतीय खिलाड़ी हैं, बिल्कुल।
लेकिन आपको क्योंकि सिर्फ धर्म का चश्मा दिखाई देता है तो धर्म के चश्मे में वो हिंदू लड़कियों के फ्रेम में जाएंगी आपके लिए। तो यहां पर आप सरेआम सारे कानून सब कुछ गायब हो गए हैं।
हम्म।
और कितनी हैरानी है, जब भी मैं JantarMantar पे जाती हूं तो वो जो गली है JantarMantar की, उसमें पहला घर बृजभूषण शरण सिंह का है।
बताइए।
और आप देखिए वहां पे जो रौनक है, उस रौनक में एक फीसदी कम नहीं, कमी नहीं आई अभिसार, उसी तरह से दरबार सजा हुआ है।
हम्म।
और आप देखिए कल की खबरें भी जो हैं, कल रात में जो पूरा हमला हुआ, ये बिल्कुल प्रायोजित ऑर्गेनाइज्ड हमला था।
हम्म।
जिस तरह से पुलिस वहां पर आई है, जिस तरह से महिलाओं को खींचा गया है, और मुझे लगता है कि हम सब इन महिला पहलवानों की हिम्मत की दाद देते हैं कि वे तमाम दबावों के बावजूद सबसे ताकतवर व्यक्ति से टकरा रही हैं।
हम्म।
ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर बृजभूषण शरण नहीं, मोदी जी से टकरा रही हैं या Amit Shah जी से टकरा रही हैं, और कहीं से भी एक कदम पीछे हटने को तैयार नहीं है।
हम्म। हम्म। आप आप हाँ बिल्कुल, आप जानते हैं Urmilesh जी, मुझे सबसे ज्यादा शॉकिंग और सबसे ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि उनके आंसुओं का मजाक उड़ाया जा रहा है। भाजपा का जो पूरा प्रचार तंत्र है उनकी आंसुओं का मजाक उड़ा रहा है। यही नहीं, बृजभूषण ने जिस तरह से उस महिला खिलाड़ी को हग किया, गले लगाया, उससे जस्टिफाई किया जा रहा है। आप जानते हो राहुल गांधी की चार पांच तस्वीरें हैं जहां वो बुजुर्ग महिलाओं से मिल रहे हैं, छोटी बच्ची को मिल रहे हैं, उससे भी ये लोग अश्लील बता रहे हैं। इनकी सोच देखिए, अंधभक्ति और प्रोपेगेंडा में इनकी सोच देखिए।
अभिसार जी
त्वरित प्रतिक्रिया फिर
हाँ, बस एक मुनव्वर राणा का एक शेर है, एक आंसू भी हुकूमत के लिए खतरा है, एक आंसू भी हुकूमत के लिए खतरा है, तुमने देखा नहीं आंसुओं का समंदर होना।
बिल्कुल Urmilesh जी।
देखिए देखिए मुझे ऐसा लगता है कि जो हमारे समाज में संवेदनहीनता का एक बहुत बड़ा जंगल सा उगाया है, लोगों के पास सूचना और ज्ञान का अकाल जैसा लग रहा है, तो सूचना अज्ञान का अकाल, संवेदनहीनता का फैलता हुआ, हाँ, और संवेदनहीनता का बढ़ता हुआ ये जंगल, इस सब का बेहतरीन किस्म का, बल्कि बेहतरीन से ज़्यादा बेहतर शब्द होगा, बहुत ही कुरूप ढंग का एक इस्तेमाल मौजूदा सत्ता कर रही है।
और brain wash through mass media, हम्म हम्म हम्म
पूरे समाज को ये बगनखी बना रहे हैं, पूरे समाज को ये बिल्कुल डिस्टॉर्ट कर रहे हैं लोगों की संवेदनाओं को, और उनको एक अमानवीय किस्म के एक समुदाय में तब्दील कर रहे हैं।
हम्म
बारबरिक लोगों की संवेदनाओं को मिटाकर उनमें बारबरिज्म भर रहे हैं।
हम्म
तो ये बड़ा खतरा है कि ये केवल एक पार्टी, एक समूह तक सीमित नहीं रह गया है।
बिल्कुल।
हमारी सत्ता, हमारी राजतंत्र और राजसत्ता, हमारी गवर्नमेंट मशीनरीज जिस तरह से काम कर रही हैं, उससे इस देश का बच्चा बच्चा, इस देश की इस समय की पीढ़ी, आने वाली पीढ़ियां, वो एक संवेदनहीन मनुष्य के रूप में तब्दील हो जाएंगी और अपना अपनी मनुष्यता खो बैठेंगी।
हम्म आने वाली पीढ़ियां, हाँ।
ये बड़ा खतरा है, ये बड़ा खतरा है।
बिल्कुल आपने सही कहा Urmilesh जी, और अब हम उस दौर में आ गए हैं जहां बलात्कार को जायज ठहराया जाता है। मगर मैं भाषा आपसे एक और चीज पूछना चाहता हूं। इनमें से ऐसे कई खिलाड़ी हैं, मैं नहीं भूला हूं, शाहीन बाग के दौरान या जब भी माइनॉरिटीज पर कोई दमन होता है तो इन्होंने सरकार का साथ दिया था, और इनमें से कुछ खिलाड़ी मुझे याद है सरकारी प्रोपेगेंडिस्ट बने हुए थे। आज इन्हीं खिलाड़ियों के सर फोड़े जा रहे हैं। बबीता फोगाट के भाई का सिर फोड़ा गया। ये तमाम चीजें हो रही हैं, यानी कि एक नसीहत है, तुम जब तक तो इस सरकार के गुण गा रहे हो तुम हीरो, तुमने एक सवाल किया और वो जायज सवाल है तो तुम्हें देशद्रोही बना दिया जाएगा, तुम्हारे सिर फोड़े जाएंगे, तुम्हें बाल पकड़कर खींचा जाएगा और अश्लील प्रोपेगेंडा चलाया जाएगा।
जी, और देखिए ये भी एक बहुत बड़ी विडंबना है कि जिस शाहीन बाग का विरोध में ये लड़कियां या कुछ खिलाड़ी थे, आज की तारीख में अगर आप JantarMantar जाइए तो वो जिंदा होता शाहीन बाग है।
हम्म हम्म
शाहीन बाग यानी क्या कि सड़कों पे उतरकर आप अपने हक की मांग करें, जिसे उन्होंने निगेटिव टर्म दिया शाहीन बाग।
हम्म
लेकिन आज की तारीख में अगर ये तमाम महिला पहलवान सुरक्षित हैं और इनकी आवाज लोगों को सुनाई दे रही है, हम आप यहाँ बैठ के बात कर रहे हैं, तेईस तारीख से, तेईस अप्रैल से वो बैठी हुई हैं, आज चार तारीख है, तो आप देखिए इतने दिन में उनका कवच कौन है?
हम्म
उनका कवच आम नागरिक हैं, सिविल सोसाइटी है, खाप पंचायतें हैं, किसान आंदोलन है, तमाम लोग जो वहां पहुंचे हैं उनके समर्थन में बड़ा हुजूम पहुंचा हुआ है। और शायद इस बार इन्होंने समझा कि जनता का कवच ही, जनता को कॉल कर रहे हैं ना वो लोग, लगातार बोल रहे हैं कि आप हमारे पक्ष में आइए, उतरिए, स्टैंड लीजिए। कल पीटी उषा भी गई थी वहां पर।
हम्म
तो ये जो एक माहौल बनाया है, शायद इससे इनको भी सबक मिला है कि जनता के मुद्दे जनता के बीच जाकर ही हल होंगे। सरकार पूरी तरह से गायब है, वरना जरूरत ही नहीं थी।
हाँ।
आप देखिए यौन शोषण पर कानून क्या कहता है, तुरंत कार्रवाई हो, तुरंत एफआईआर हो, पॉस्को में तुरंत गिरफ्तारी हो, लेकिन कुछ गायब है।
हम्म बिल्कुल लॉजिक को पूरी तरह से पलट गया है। Urmilesh जी, मैं एक बहुत त्वरित प्रतिक्रिया चाहूंगा अगले विषय में जाने से पहले। आ, किसान आंदोलन में सरकार झुकी थी क्योंकि सामने यूपी का चुनाव था, मगर यहां सरकार के सामने एक बहुत बड़ी दुविधा है। एक तरफ एक ऐसा राजनीतिक बाहुबली जिसका असर, जैसे आपने खुद ने बताया, आठ नौ जिलों में, दूसरी तरफ ये महिला खिलाड़ी, उनके साथ अपमान, मगर इनकी आवाज जनता तक पहुंच नहीं रही है क्योंकि मास मीडिया आपके कब्जे में है। पापा की तमाम परियां जो न्यूज चैनल्स में प्राइम टाइम करती हैं या वो जो सम्मानित गुल्लू और कालू हैं, <laughs> उन वो लोग एक शब्द नहीं कह रहे हैं।
एक दो को जाना पड़ा था वहां पर।
हाँ हाँ, एक एक आध दो को जाना पड़ा था और उन्हें भी जो हाय हाय के नारों का सामना करना पड़ा था। तो ये सरकार के सामने ये दोहरी चुनौती है कि बृजभूषण या महिला पहलवान।
देखिए, इसका जवाब एक ही है। ये जो ये जो स्थिति आप जिसका वर्णन आप कर रहे हैं, इसका एक ही जवाब है कि लोग इन पहलवानों के पक्ष में उतर जाएं, इसके इनके पक्ष में इतना बड़ा इतना बड़ा हुजूम सामने आ जाए कि सरकार को सरेंडर करना पड़े, जैसे किसान आंदोलन में हुआ था।
हम्म
बिल्कुल साफ तौर पे मैं कह रहा हूं। दूसरी बात यह है कि ये जिन जिन आपने जिक्र किया कि शाहीन बाग जब हो रहा था तो इन्होंने कमेंट किया था, निगेटिव कमेंट किए थे, आलोचना की थी, सरकार की हाँ में हाँ मिलाई थी।
हम्म हम्म
इस पर हाल के दिनों में कुछ माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों ने मजाक उड़ाया इसका, बहुत फूहड़ ढंग का लिखा। मैंने स्वयं मुझे मैंने अपने सोशल मीडिया जो अकाउंट्स हैं उस पर मैंने लिखा कि ये गलत बात है, कब कौन जागेगा, कब कौन समझेगा व्यवस्था को, और जो कुछ इस देश में हो रहा है उसका मजाक नहीं उड़ाया जाना चाहिए।
जी, और उसका मजाक नहीं उड़ाया जाना चाहिए। हाँ।
ये ये बिल्कुल गलत सोच था उन लोगों का, खासकर जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के अपने को सेंसिटिव सेंसिबल लोग कहने वाले लोग हैं, उनका उनका क्रिटिक गलत था, क्योंकि आप किसी भी व्यक्ति को ये नहीं आप कह सकते कि वो कब कौन कब समझेगा, तो लोगों को समझने दीजिए, व्यवस्था के कॉन्ट्रडिक्शंस को लोगों को धीरे धीरे समझ में आएगी।
हाँ हाँ हाँ। ठीक है ठीक है। चलिए।
बस एक चीज कहूंगी, अखिलेश यादव भी समझ जाएं कि वो बृजभूषण शरण सिंह के साथ ना खड़े रहें, क्योंकि बृजभूषण ने सीधे कहा कि उनको उनका अखिलेश जी का समर्थन हासिल है, तो मुझे लगता है वो भी एक राजनीतिक समझदारी का मुद्दा हो।
हाँ। हम्म।
वो शायद ये होगा कि बृजभूषण प्रसाद सिंह को लेकर अखिलेश यादव ये प्रत्याशा में होंगे कि BJP से बाहर आएंगे तो हम तत्काल अपने साथ ले लेंगे, क्योंकि सपा से ही वो BJP में गए हैं, वो कई पार्टियों में रह चुके हैं।
बिल्कुल।
तो ये उत्तर प्रदेश के मोल तोल हो रहा है कि बृजभूषण सिंह के सह, के सहयोग से कैसे सीटें ज्यादा जीती जाएं।
चलिए।
आश्चर्यजनक है कि डेमोक्रेसी में इतने अपराधीकरण की जो प्रवृत्ति है उसका इस्तेमाल जीत और हार में हो रहा है।
बिल्कुल। और अब हम दूसरे मुद्दे का रुख करते हैं, वो है Karnataka चुनाव। प्रधानमंत्री खुलेआम मंच से बजरंग बली के नाम पर वोट मांग रहे हैं। क्यों? क्योंकि Congress ने अपने मैनिफेस्टो में कहा कि भाई जो भी कानून का उल्लंघन करेगा, संविधान के खिलाफ जाएगा, चाहे वो पीएफआई हो या Bajrang Dal, उन पर कार्रवाई की जाएगी और उन पर पाबंदी लगाना भी एक विकल्प है। प्रधानमंत्री ने तमाम हदों को पार कर दिया। दूसरी तरफ प्रियंका गांधी वाड्रा मुद्दों पर लगातार हमला बोल रही हैं और एक तरह से भारतीय जनता पार्टी के लिए जबरदस्त राजनीतिक सिरदर्द बनी हुई है। क्या है इस मुद्दे का पंच? Urmilesh जी बताएं।
देखिए, मैं समझता हूं कि आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी भारत के संभवतः पहले प्रधानमंत्री हैं, गुजरात से लेकर बिहार तक और तमाम जहां जहां चुनाव होते हैं, वो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का भी वायलेशन करते हुए उनको तनिक भी तनिक भी परेशानी नहीं होती है, तनिक भी झिझक नहीं होती है। मैं समझता हूं कि कोई प्राइम मिनिस्टर इतिहास में मैंने नहीं देखा 1947 से लेकर आज तक, सिवाय मोदी जी के, जिसने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट और वही पहला class model code of conduct के पहले क्लास का ही वायलेशन कर रहे हैं, ये आश्चर्यजनक है।
भाषा बताएं, क्या है आपका पंच?
देखिए, एक बात बहुत साफ कर दी मोदी जी ने कि उन्हें Bajrang Dal और बजरंग बली में कोई अंतर नहीं दिखाई दे रहा, और मुझे लगता है यह उनकी जो हिंदू आस्था के प्रति जो समझदारी है उसका भी पर्दाफाश होता है कि बात Bajrang Dal की होती है और वह बजरंग बली को लेकर आते हैं। और जिस तरह से धर्म के आधार पे और नफरत के आधार पर भाजपा इस पूरे Karnataka चुनाव में अपनी नैया पार लगाने की कोशिश कर रही है, उससे एक बात दोबारा साफ हुई है कि मोदी जी को अब Karnataka में सिर्फ अपने चेहरे और मोहरे का उस पे जीत सकते हैं, इसका भरोसा कम हो गया है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि प्रधानमंत्री को लगता है ये बिल्कुल भी परवाह नहीं है कि उनकी बातों का इस देश पर क्या असर पड़ेगा, वो किस तरह की राजनीतिक शिक्षा देख रहे हैं। उनके लिए सिर्फ अपनी छवि मायने रखती है, किसी भी कीमत पर वोट्स हासिल करना यह मायने रखती है, इसके क्या नैतिक मायने हैं उन्हें बिल्कुल भी परवाह नहीं है। आपको याद होगा वो वीडियो, छोटे बच्चों से वो मिल रहे हैं, बच्चे कटीली तार की इस तरफ खड़े हुए हैं, प्रधानमंत्री उन्हें छू भी नहीं रहे हैं। बच्चों को कटीली तार से चोट लग सकती है, आप बच्चों का इस्तेमाल कर रहे हो, वो भी एक तरह से चुनाव, चुनावी कोड ऑफ कॉन्डक्ट का वायलेशन है। प्रधानमंत्री को बिल्कुल भी परवाह नहीं है। वाकई Urmilesh जी बिल्कुल भी परवाह नहीं है, आपने बिल्कुल वाजिब कहा। देश के इतिहास में संभवतः प्रधानमंत्री पहले प्रधानमंत्री हो जाएंगे जो इस तरह से खुलेआम धर्म पर वोट मांग रहे हैं। और आप जानते हैं, जब मैंने ईश्वरप्पा को सुना था कि हमें मुसलमानों की वोट नहीं चाहिए, या Amit Shah ने कहा था कि भाई Congress आएगी तो दंगे होंगे, मुझे लगता है प्रधानमंत्री ने जो कहा ये और भी गंभीर है।
वोट नहीं चाहिए।
पहली बात, आप एक हिंसक संस्था को श्रद्धेय हनुमान जी से जोड़ रहे हैं और दूसरी तरफ धर्म के नाम पर आप वोट मांग रहे हैं।
देखिए, मैं इसीलिए मैं मुझे ताजुब हो रहा है कि पहले होता ये था कि Congress पार्टी हो, BJP हो, कोई भी पार्टी हो, उसके छोटे मोटे नेता अनाप शनाप बोला करते थे चुनाव में, अनर्गल प्रलाप किया करते थे, एक दूसरे को एब्यूज़ करते थे। लेकिन जो बड़े नेता होते थे वो बहुत गरिमा के साथ सामने आते थे, अपनी सैद्धांतिक बातें कहते थे, अटैक भी करते थे काफ़ी अपने प्रतिपक्षियों पर।
हम्म।
लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जिस भाषा में ईश्वरप्पा या Amit Shah जी का आपने जिक्र किया कि दंगे हो जाएंगे, ये हो जाएगा, उसी भाषा को और आगे बढ़ा रहे हैं, उस पिच को और ऊपर ले जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरा ये कहना है कि ये अनप्रेसिडेंटेड है। आप देखिए, भारत के जितने राजनीतिक दल हैं सबने बैठ करके ELECTION COMMISSION OF India के साथ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट तैयार किया है। और मॉडल ऑफ कोड, जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है उसका क्लास वन धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, भाषाई आधार पर भेदभाव या कटुता बढ़ा बढ़ाने के पूरे के पूरे प्रयासों को सिरे से खारिज करता है और कहता है इस आधार पर वोट नहीं मांगा जाना चाहिए।
बिल्कुल।
और आपको बताऊं, एक छोटा सा उदाहरण देना फिर जरूरी है, हालांकि हम लोग पहले भी दे चुके हैं कि इसी आधार पर और माननीय प्रधानमंत्री जी ने जिस भाषा में भाषण किया है उस भाषा से ज़्यादा बल्कि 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 यूं कहा जाए कि वो ज़्यादा ख़तरनाक उस तरह की भाषा नहीं थी बाल ठाकरे की, इस इनसे ज़्यादा सॉफ्ट भाषा थी। और उन्होंने, बाल ठाकरे ने मुंबई के एक निर्वाचन क्षेत्र में इसी तरह की भड़कावे भरी बातें की थी।
हम्म। हम्म।
उसके आधार पर छः वर्षों के लिए उनका मतदान का अधिकार भी छीन लिया गया था, प्रत्याशी बनने का अधिकार छीन लिया गया था।
ठीक है, हम बात चुनाव आयोग की कर रहे हैं। भाषा, भाषा, हाँ, मैं देखिए चुनाव आयोग की हम बात कर रहे हैं, मैं चुनाव आयोग का जिक्र करना चाहता हूं।
लेकिन चुनाव आयोग कुछ नहीं कर रहा है।
मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे ने नालायक शब्द का इस्तेमाल किया मोदी जी के लिए, नहीं करना चाहिए था, मगर नालायक पहले तो बहुत त्वरित, क्या नालायक आपको गाली लगती है, हाँ या नहीं?
प्रियंक खड़गे ने।
नहीं देखिए, मैं मैंने मैंने अनपार्लियामेंट अनपार्लियामेंट्री शब्दों की याद मुझे नहीं है, लेकिन मैं समझता हूं कि इससे बेहतर वो वो चुन सकते थे शब्द।
नहीं नहीं, सिर्फ हाँ या ना में बताएं। हाँ हाँ ठीक है, मगर मैं कह रहा हूं नालायक शब्द इन्होंने इस्तेमाल किया, उन्हें चुनाव आयोग का नोटिस आ गया। और मुझे नहीं, मुझे याद पड़ता है 2019 के लोकसभा चुनाव में भी चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों के होते हुए प्रधानमंत्री ने मंच से कहा था कि क्या आपका पहला वोट पुलवामा के लिए मिल सकता है क्या?
बिल्कुल वायलेशन था, बिल्कुल
जी।
बिल्कुल वायलेट करते रहे।
वायलेशन था।
नहीं, और देखिए वो तो आप पुलवामा की बात कर रहे हैं, मैं कह रही हूं कि अगर कल का प्रधानमंत्री जी का भाषण सुने और तमाम जो टीम बोल रही है, यहां तो उन्होंने साफ साफ कहा कि आप जाएं अंदर, बटन दबाएं, बजरंग बली की जय बोले और बटन दबाएं।
और
तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब सीधे सीधे हुआ कि आप धर्म के आधार पर हनुमान जी के नाम पर वोट मांग रहे हैं, जो सरासर उल्लंघन है। मैं दूसरी बात कहना चाहूंगी अभी साथ
और एक सेकेंड
हाँ
जी,
इसमें जोड़ दूं मैं, ELECTION COMMISSION OF India अगर वाकई माननीय प्रधानमंत्री को इस मुद्दे पर नोटिस नहीं देता तो यह माना जाएगा कि इलेक्शन कमीशन बिल्कुल खत्म हो चुका
देखिए देखिए
अच्छा, इसका अर्थ नहीं नहीं, एक
है, बिल्कुल
मैं देख जी, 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 जी,
मिनट, एक चीज, एक चीज भाषा और,
खत्म हो चुका है।
जी, मैं वही कहना, हम्म,
इसका अर्थ यह हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में जितनी बहस हुई सब कोई मायने नहीं है।
सब बेमानी है।
सुप्रीम कोर्ट ने नया पैनल गठित किया चुनाव को लेकर, कितनी बातें की कि भाई आप में हिम, अच्छा सुप्रीम कोर्ट की
Exactly.
देखिए,
टिप्पणी याद है कि ऐसा चुनाव आयोग चाहिए जो प्रधानमंत्री पर भी टिप्पणी कर सके।
लेकिन देखिए यहाँ पर लेकिन लेकिन देखिए देखिए प्रधानमंत्री जी ने बता दिया ये बयान देकर और चुनाव आयोग ने अपनी चुप्पी से कि बिल्ली के गले में कोई घंटी बांध नहीं सकता, और चुनाव आयोग किस तरह से मोदी सरकार के पक्ष में खड़ा हुआ, ये हम, मुझे लगता है अब ये हम आप ही नहीं, आप नीचे जाइए, मैं तो Karnataka गई थी, वहां पे भी लोग कह रहे थे कि चुनाव आयोग से कुछ नहीं होगा।
आईना दिखा दिया है आज प्रधानमंत्री के इस बयान ने। हम्म
दूसरी बहुत अहम बात अभिसार, देखिए कि सारे Karnataka चुनाव को मोदी जी ने किस तरह से जो भयानक आक्रोश था भाजपा सरकार के खिलाफ, 40% सरकार के खिलाफ, उसे पूरी तरह से कन्वर्ट कर दिया। एक पहली बार वो बोलते हैं कि मेरे ऊपर इक्यानवे बार गालियां दी गईं, यानी मैं चुनाव मुद्दा हूं, और अब खुलकर उन्होंने बजरंग बली पर चुनाव लड़ने की जो ऐलान किया है, उससे एक बात साफ है कि वे चुनाव सिर्फ और सिर्फ धर्म के आधार पर लड़ने की तैयारी है और कुछ नहीं।
हम्म मैं मैं एक त्वरित, मैं एक चीज जानना, दोनों से जानना चाहता हूं, क्या Congress ने अपने चुनावी मैनिफेस्टो में Bajrang Dal का जिक्र करके गलती कर दी? वो कह सकते थे कि भाई वो जो ताकतें राज्य के सांप्रदायिक माहौल को बर्बाद कर रही हैं हम उन पर कार्रवाई करेंगे। क्या Bajrang Dal का जिक्र करके Congress ने कहीं ना कहीं चुनाव की दिशा एक गलत जगह पे मोड़, मुड़वा दिया है, मोड़ दिया एक तरह से?
देखिए, बहुत सारे लोग मीडिया में भी टिप्पणी कर रहे हैं और बहुत सारे लोग भाषण में भी बोल रहे हैं कि Congress को ऐसा नहीं करना चाहिए था, खासकर बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स।
हम्म।
लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर पीएफआई का जिक्र आप कर रहे हैं तो Bajrang Dal का जिक्र करने में कोई गलती नहीं है, पहली बात।
हम्म।
और आप ये मत भूलिए कि समुद्र तटीय जो Karnataka है वहां Bajrang Dal और श्रीराम सेने जैसे संगठनों ने, जो एक श्रीराम का नाम लेकर कर, संगठन है, दूसरा बजरंग के नाम पर संगठन है, और ये वही संगठन है जो उड़ीसा में ईसाई एक पादरी की हत्या न केवल किया बल्कि उनके दो बच्चों को भी जलाकर मार डाला था।
हम्म। बिल्कुल।
और अभी हाल में अभी हाल में हरियाणा में क्या हुआ, राजस्थान में क्या हुआ, कितनी केसेज हो चुकी हैं Bajrang Dal के मामले में।
ग्राम स्टेन्स में।
मोनू मानेसर वाला केस।
देखिए,
जी हाँ जी हाँ। तो मेरा यह कहना है कि मैं नहीं मानता कि कोई राजनीतिक दल अगर Bajrang Dal को एक सांप्रदायिक उन्मादी संगठन के तौर पे आइडेंटिफाई करता है तो इसमें कोई गलती है।
वाकई वा, हाँ वाकई शर्म एक एक मिनट,
लेकिन और देखिए
I don't I don't.
वाकई शर्मनाक है इस देश के इतिहास में पहले प्रधानमंत्री हैं जो एक हिंसा, एक संस्था की हिंसा को इस तरह से जायज ठहरा रहे हैं। मैं थोड़ा सा विषय का परिवर्तन यहां करना चाहूंगा, वो है प्रियंका गांधी वाड्रा का की जो मौजूदगी है, मुद्दे पर वार कर रही हैं।
जी।
वो ये कह रही हैं कि भाई आप कहते हैं कि भाई मुझे मौका देंगे तो मैं विकास करूंगा, वो कहती भाई इतना इतने साल थे आपके पास, क्या किया आपने?
हम्म।
और वो ये भी कह रही हैं, वो चुनौती दे रही हैं कि मैं भाजपा को चुनौती देती हूं कि कोई भी चुनाव मुद्दे पर करें। मेरे ख्याल से जो उनका पॉलिटिकल मैसेजिंग है वो टू द पॉइंट है और असरदार है।
और देखिए, दरअसल जो Congress का चुनाव प्रचार होना चाहिए जिन मुद्दों पर, जिन पर उसे बढ़त मिली हुई है, उन मुद्दों को प्रियंका गांधी बहुत ही लोकप्रिय अंदाज में, बहुत ही हंसमुख ढंग से, बहुत ही आप ये कहिए कि खुशमिजाज ढंग से वो भाषण दे रही है।
हम्म। हम्म।
आप उनके तमाम भाषण देखिए जो Karnataka में दिए, उसमें कहीं चेहरे पे नाराजगी, गुस्सा, तनाव नहीं है। वो हंसते हुए बोल रही हैं मोदी जी से कि आप, और उनका जो कनेक्ट हो रहा है, जिस तरह से लोग जुड़ रहे हैं, और जो बुनियादी सवाल उठाया अभिसार, वो भी ध्यान दीजिए।
हम्म। हम्म और खासकर उनका कनेक्ट भी जो ऑडियंस से। हम्म। ठीक है।
उन्होंने कहा मोदी जी आप भूलिए नहीं, आप ही की सरकार थी, अभी तक आप क्या विकास कर रहे थे।
हम्म।
और दूसरी उन्होंने अहम बात की, उन्होंने कहा कि आपने इक्यानवे गालियों का जिक्र किया, यहाँ देश की जनता के ऊपर जितनी गालियां पड़ रही हैं, जितनी मुसीबतें हैं, कभी उनको भी आप मन की बात में करिए और अपने परिवार को भी वो सामने लेकर आए कि आप मेरे परिवार को हर मौके पे जलील करते रहे, उसका कुछ नहीं।
हम्म।
तो ये बहुत अहम है।
बिल्कुल, वो मेरे ख्याल से वो मैसेजिंग बहुत अच्छी थी कि भाई मेरे भाई से सीखिए, उसकी तो आपने एक छवि बना दी मगर उसने कभी जो है रुदाली नहीं की। अब हम तीसरे मुद्दे का रुख करते हैं और वो है Sharad Pawar का एनसीपी के प्रमुख के तौर पर इस्तीफा। यकीनन एक संघर्ष होगा, मगर उसका एक और पहलू है कि क्या वो इस्तीफा देने के बाद अजीत पवार, जो कि पार्टी के विधायकों के साथ BJP के गोद में बैठने वाले थे, क्या वो खत्म हो गया है? क्या 2024 के लिए महाराष्ट्र के अंदर BJP के लिए जो रास्ता और मुश्किल हो गया है? क्या है इस खबर का पंच Urmilesh जी?
देखिए, मैं समझता हूं कि Sharad Pawar ने भारतीय राजनीति में हाल के वर्षों में कुछ वैसे ही इमेज अपनी बनाई है जैसी एक समय मुलायम सिंह यादव जी की थी। एक काफ़ी अविश्वसनीय सा, कई बार मुलायम सिंह ने संसद में कह दिया कि अगली बार भी आ जाएं आप प्रधानमंत्री के रूप में, हमारी शुभकामना है, इस तरह इस तरह की बातें भी की, हॉबनॉबिंग भी की। तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद जीवन के अपने आखिरी दौर में Sharad Pawar जी कोशिश में हैं कि उनको इतिहास में एक खलनायक के तौर पे न देखा जाए, डेमोक्रेट के तौर पे देखा जाए, डेमोक्रेसी के खलनायक के रूप में न देखा जाए, ये मुझे जो लगता है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि मैं इत्तेफाक रखता हूं इस बात से जो Urmilesh जी ने अभी अभी कही, मगर एनसीपी पर विश्वास नहीं किया जा सकता क्योंकि अजीत पवार की क्या ख्वाहिशें हैं सब जानते हैं। वो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, उनके कई विधायकों पर ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स की दबिश है, तो ये तमाम फैक्टर्स भी हैं, क्या वो उस पर हावी होंगे? मगर यकीनन उनके इस्तीफे से फिलहाल अजीत पवार के किसी भी प्लान पर अंकुश है, क्योंकि उन्हें ये महसूस, उन्हें ये जानना चाहिए कि अगले प्रमुख के तौर पर जो एक बहुत मजबूत विकल्प सुप्रिया सुले का है, जो Sharad Pawar की बेटी भी हैं। भाषा क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए, मेरा बहुत साफ मानना है कि ये दांव खेलकर Sharad Pawar अपने राजनीतिक दावों के लिए जाने जाते रहे हैं। BJP के साथ हमेशा उन्होंने अपने दरवाजे खुले रखे हैं, लेकिन ये उनका दांव मोदी और Amit Shah की जो पूरी की पूरी रणनीति थी उसे बैकफुट में ले जाने वाला है। यहां पर दोबारा उन्होंने अपनी पकड़ बहुत मजबूत की है और ये बात साबित की है कि वो जो चाहेंगे वही एनसीपी में होगा। सिर्फ एक टुकड़े को अजीत पवार को ले जाकर मोदी और Amit Shah या बाकी सिक्योरिटी एजेंसीज, जांच एजेंसीज अपना दांव महाराष्ट्र में नहीं खेल सकती।
Urmilesh जी, 48 में से 45 सीटें पिछली बार BJP को मिली थी और मैं ये कहता हूं कि अगर महाविकास अघाड़ी एकजुट रहता है, और ये बहुत बड़ा अगर है, अगर ऐसा होता है, और हम ये ना भूलें कि कई स्थानीय निकाय चुनावों में एमवीए की जो इंटीग्रेटेड एक तरह से एकजुट चुनौती है वो भारी पड़ रही है BJP पर। कई विधानसभा उपचुनाव हुए जहां 25-25 सालों से BJP सत्ता पर है या वहां पर विधायकी वो नहीं हार पाए, वहां पर उन्हें जीत हासिल की है। तो यकीनन ये एक ऐसा फैसला है जो महाराष्ट्र में BJP की पार्टी को धराशायी कर सकती है।
देखिए, मोदी जी और Amit Shah जी की सबसे बड़ी जो चिंता है महाराष्ट्र को लेकर और भी कई प्रदेशों को लेकर है, उसमें एक प्रदेश बिहार है। उत्तर प्रदेश को लेकर बिल्कुल कोई चिंता नहीं है।
हम्म और गुजरात को लेकर भी नहीं है।
हाँ हाँ, गुजरात उत्तर प्रदेश को लेकर बिल्कुल चिंता नहीं है, बहुत अच्छे लोग हैं विपक्ष के जो उत्तर प्रदेश में हैं, लेकिन ज़्यादा चिंता महाराष्ट्र में है, ज़्यादा चिंता बिहार में है, क्योंकि दोनों प्रदेशों में उनको सीटें बहुत अच्छी मिली थी पिछली बार।
हम्म हम्म
लेकिन वो क्यों चिंता है? क्योंकि अगर ये गठबंधन Congress, एनसीपी और शिवसेना का एकजुट हो जाता है और रहता है, बरकरार रहता है, तो यकीनन उनकी स्थिति बहुत खराब होने जा रही है इस बार लोकसभा के चुनाव में। और जो बृहत जो आ, आ, ये मुंबई का जो नगर पालिका है उसमें भी चुनाव जब होता है तो उसमें भी बहुत खराब हो जाएगी।
हम्म।
और आप ये मत भूलिए कि अभी हाल में बहुत कम ही दिन रह गया है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ India में शिवसेना को लेकर फैसला आने जा रहा है।
हम्म उसका इंतजार हाँ।
अगर मैं कल्पना कर रहा हूं केवल, अगर वो शिवसेना के स्प्लिट में एकनाथ शिंदे ग्रुप को डिसअप्रूव कर दिया, दल बदल मान लिया, तो क्या होगा?
हम्म बिल्कुल।
सरकार ही नहीं रह पाएगी। और वैसी स्थिति में अजित पवार जो भी बाजी लगाना चाहते थे या लगाने की योजना बना रहे हैं, वो ऑलरेडी उसको उसका पंचर कर चुके हैं।
अजीत अजीत पवार के लिए मुश्किल आ, बहुत मुश्किल होगा क्योंकि मैं नहीं बोला हूँ जब Sharad Pawar ने उस बात की घोषणा की थी तो उस मन से जब उन्होंने कहा था कि नहीं आ, Sharad Pawar दादा को ये करने दीजिए ये काफी दिनों से वो करने जा रहे थे पार्टी के कार्यकर्ता नाराज दिख रहे थे अजीत पवार के लिए।
हम्म।
और देखिए फैक्ट ये रहता है कि हमारे दिमाग में भी लोगों के दिमाग में भी अच्छा Sharad Pawar है तो उनकी उत्तराधिकारी उनके बेटे या बेटी ही होगी। तो अजीत पवार के लिए भी बहुत मुश्किल नहीं होगा कि जो भी उनकी महत्वाकांक्षाएँ हैं उस पर वो अमल करें।
हाँ, और देखिए दूसरी बात है कि जितने लोग एनसीपी को जानते हैं, जिन लोगों ने कवर किया है, देखा है बहुत करीब से, वे सब जानते हैं कि अजीत पवार के, आ, के पास बढ़त इस मामले में है कि वो एक अपना दल, अपने विधायकों की एक टोली, आज से नहीं, शुरू से, शुरू से वो कौन चुनाव लड़ेगा, किसको सीट दी जाएगी, किसको कहाँ रखा जाएगा, इसमें वो डीलिंग करने में आ, उनकी कोशिश थी कि वो Sharad Pawar को ही रिप्लिकेट करें, यानी उसी की राह पे चलें।
हम्म।
लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है अभी जो हुआ है, तत्काल में तो इन्होंने रोक दिया है, लेकिन जिस तरह से आप देखिए जो वीडियो आप जिक्र कर रहे हैं, उसमें भी अजीत पवार कोशिश पूरी कर रहे थे और पूरी बेहियाई से कोशिश कर रहे थे।
हम्म। ठीक है। बहुत।
बाकी लोग सारे लोग रो रहे थे, लोग कह रहे थे, उनके परिवार को तो पता था क्योंकि सुप्रिया सुले ने यह घोषणा पहले कर दी थी कि अगले पंद्रह दिन में दो अहम घोषणाएं होंगी।
हाँ। हम्म
मैं इंतजार कर रही हूं दूसरी अहम घोषणा का।
ठीक है। और देखिए तैयारी किस तरह से चल रही है। अजीत पवार की अपनी महत्वाकांक्षाएँ हैं। प्रफुल्ल पटेल मुलाकात करते हैं प्रधानमंत्री के बहुत करीबी गुजराती बिजनेसमैन से, जो 2014 से पहले दुनिया के 609वें सबसे धनी व्यक्ति थे और दूसरे नंबर पर आ गए थे। आप देखिए पूरी जो प्लानिंग चल रही है वो किस तरह से चल रही है, वो फैक्टर भी है, अजीत पवार भी है, यानी कि BJP पुरजोर कोशिश कर रही है।
देखिए, Sharad Pawar ने अडानी के साथ बातचीत की, अडानी साहब स्वयं Sharad Pawar जी से मिलने गए।
हाँ, और उन्हें डिफेंड भी किया था उन्होंने अडानी के न्यूज चैनल पर।
शरद हाँ डिफेंड डिफेंड किया था, हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बारे में कहा कि मुझे नहीं मालूम ये क्या है और इसका क्या ये क्या करता है वगैरह वगैरह।
हम्म
लेकिन एक बड़ी दिलचस्प बात है कि एनसीपी एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जो अंदर से फ्रंट है, ऊपर से तो दिखाई देती है एक पार्टी जो Sharad Pawar की अगुवाई वाली पार्टी है, लेकिन अगर उसमें देखा जाए तो वह भी एक गठबंधन है। उसमें एक महाराष्ट्र के एक क्षेत्र के लोग हैं, दूसरे क्षेत्र के लोग हैं, इन सबके बीच में एक संतुलन कायम करते हैं Sharad Pawar। Sharad Pawar अगर नहीं रहेंगे अध्यक्ष और जो भी नया अध्यक्ष बनेगा उनकी पैट्रनेज अगर न रहेगी तो ये पार्टी नहीं टिकेगी। छगन भुजबल की एक बात बहुत महत्वपूर्ण मुझे इस मामले में दिखाई दे रही है, और याद कीजिए वो Sharad Pawar के बड़े करीबी हैं, अंदर की बात कुछ ही लोग जानते हैं, उसमें प्रफुल्ल पटेल हैं, दूसरे छगन भुजबल हैं। प्रफुल्ल पटेल का कारपोरेट के साथ ज्यादा रिश्ता बना रिश्ता होता है क्योंकि वो स्वयं बड़े एक पूंजीपति हैं, लेकिन छगन भुजबल चाहे उनकी इमेज जो भी पेंट की गई हो, लेकिन वो जनता में बहुत पॉपुलर हैं और और काम करते हैं, धरती पर जमीन पर काम करते हैं। छगन भुजबल ने कहा, अभी कल की बात है, इंटरव्यू में कहा और सारे टेलीविजन चैनलों पर कहा, सभी महत्वपूर्ण चैनलों पर, कि मेरा मानना है कि Sharad Pawar जी अगर जा रहे हैं तो सुप्रिया सुले ताई को राष्ट्रीय अध्यक्षता दी जानी चाहिए पार्टी की। क्यों? क्योंकि वो नेशनल लेवल पर काम कर रही हैं पहले से, और यहां पर अजित पवार दादा लोकल लेवल पर काम कर रहे हैं, स्टेट लेवल पर, उनको स्टेट अफेयर्स देखना चाहिए। ये बात छगन भुजबल ने कही, ये बात यूं ही नहीं कही। मेरा ये मानना है कि कहीं ना कहीं प्लानिंग बन चुकी है।
ठीक है,
ये प्लानिंग अगर डिसरप्ट होती है तो वो भी Sharad Pawar के कारणों से होगी, उनकी इच्छा बदल गई होगी किन्हीं कारणों से।
चलिए।
तो ले देकर मुझे ऐसा लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत शुभ संकेत नहीं है। इसके बावजूद कि अदानी के साथ वो हो सकते हैं, पूंजीपतियों के साथ हो सकते हैं, लेकिन उनका जो कद है राजनीति में, Sharad Pawar उसको मेंटेन रखना चाहेंगे।
चलिए, ठीक है, चलिए, मेरे पास वक्त इतना ही है तो India ki Baat में बस इतना ही। भाषा और Urmilesh, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत, नमस्कार।